नमस्कार दोस्तों फाइनली शौमी का मोस्ट वेटर मोबाल जो कि यह मीमास 2S लांच हो गया है चैना में दोस्तों इस फोन का कैमेरा जो है वो बराबर है आइफोन एक्स से जिया दोस्तों बल्कि उससे बहएतरन कैमेरा आपको देखने मिलता है मीमास 2S में तो आज की इस आप देख रहे हैं वेक्टाइटिक चैनल को तो चली शुरू करते हैं बहतरीन डिस्प्लेई जिया दोस्तों 18 इस्टो नाइन का जिसका एस्पेक्ट रेश्यो है बट ऊपर की तरफ आपको छोटी सी बेजल से देखने मिलती है और नीची की तरफ थोड़ी सी मोटी बेजल से क्यूंकि वहाँ पे है आपको देखने मिलता है एक बहतरीन तरीकी का डिस्प्ले आपको देखने मिलता है बात करें इस फोन की ओर आलूप की तो दोस्तों बैक साइड से भी यह फोन सच में काफी कमाल देखता है व्लिट एपतर लॉडर्वितों फोह झानों की अलग लग ईलो टिटन के को यह ठीटेश मलता है जो की है क्योरी बाइब के मेरा भी अपले खुट छिब वास मेर भी ऑसे हुल ढात करें इस on की लुकिया इंट इस्पल्य की मैं में काफी कमाल का डिस्प्लेइ एंड कमाल की बॉड़ी देखने की मिलती है यह शायूमी के मी मैक्स 2s में इस फोन का प्रोसेसर भी इस फोन की लुग की तरह आई जी आपको देखने की तरफ से आने वाला स्नेप्र डाइगन का 845 वाला भाहतरी प्रोसेसर दोस्तों यह प्र प्राफिक्स के भी गेम आप इस फोन में बेज जीज़ खेल सकते हो तो इस फोन का परफ़र्मस सच में काफी बहते रहना होगा बात करेंगर इस फोन की बैटरी के तो इस फोन में आपको देखनेंग मिलता है दोस्तों यह फोन जाए वह फ्लैक्शिप सीरीज का है तो इसमे जादा बैटरी नहीं देखनेंगों बिलेगी बट इस फोन में आपको देखनेंग मिलेगी 3400 mh की बैटरी जो चलेगी एक दिन तक उससे जादा चलेगी नहीं बट इस फोन में आपको देखनेंग मिलता है USB Type-C का पोर्ट मतलब की क्युश चार्जिंग आपको इस फोन मे फोन के तो बैटरी सच में काफी बैटरीन है फास्ट चार्जिंग और टुक संग का भी सपर्ट होता है तो एक दिन तक चलेगी यह बैटरी तो और आल देखे तो इस फोन का performance सच में काफी बैटरीन होगा अफकर एगर इस फोन के सबसे बड़े फीचर की तो है इस फोन का कैमेरा जिया दोस्तों इस फोन में आपको बैक साइड की तरफ वर्टिकल डुएल कैमेरा देखने मिलता है विट एलेडी फ्लेश बारा प्लस बारा मेगा पिक्सल के दो कैमेर है जिसका एपरेचर है वन पॉइंट एट एट टू पॉइंट फॉर जो कि आता है एक आता है सो 2x Optical Zooming, Telephoto Lens, Low Light, Portrait Mode, Booke Mode यह सभी आपको इस फोन में देखने मिलता है AI को भी यह कैमेरा सपोर्ट करता है तो इस फोन का कैमेरा सच में काफी बहतर है और यह बीट करेगा आइफोन X के कैमेर को जिया दूस्तों उन्होंने जो comparison किया इन दोनों फोन के फोन के फोन के फो क्योंकि यहां पर आपको देखने मिलता है नीची की तरफ 5 Megapixel का Selfie Camera जिया दूस्तों वो भी ठीक टा कैमेरा है बट 5 Megapixel थोड़ा सा कम होता है लगबग 12 Megapixel तो देना चाहिए तो और आल देखा जाए तो इस फोन का back camera सच में काफी बहतरीन है बैक साइड की तरफ आपक देखने मिलते है Bluetooth भी देखने मिलता है Wi-Fi Band देखने मिलता है and multitasking NFC देखने मिलता है जिया दूस्तों एक बहतरीन feature के साथ में आपको यह phone देखने मिलता है बात करेंगर इस phone के operating system की तो इस phone में आपको देखने मिलता है MIU का 9.5 वाला latest version and जो की best है Android के Oreo के साथ जिया दूस इस phone में आपको देखने मिलता है dual SIM का support जिया दूस्तों अब बात करते है variant की तो इस phone में आपको टू वाला इंड में देखने मिलता है जिसमें की है 6GB की RAM 128GB का storage and दूसरा है 8GB की RAM 256GB का storage जिया दूस्तों धेर सारे storage के साथ आपको यह phone देखने मिलता है 6GB का variant जाता है 40,000 के आसपास में जा दूस्तों प्राइज भी इतनी कुछ जादा नहीं है थोड़ी से जादा है लगबग इसकी प्राइज है वो 30 and 37 तक होनी चाहिए तो दोस्तों यह ता Xiaomi का Mi Max 2S बहुत ही जल्दी इंडियन मार्केट में आने वाला है क्योंकि यह phone जो है वो टक कर देन का यह phone प्लीज बताइए मुझे comments में तो दोस्तों फिलाज इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पस्ते ना है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरा यूटूब चैनल है Vector Tech को प्लीज इस सब्सक्राइब कीजिए और आपका कोई प्लीज कमेंट वाक्स में कमेंट कर दीजे